हेलो नमस्कार, सो स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। एंड आज हम बात करने वाले हैं pokketme loan app के बारे में। इस एप्लीकेशन की मदद से आपको लोन कितने मिलने वाले हैं, कैसे मिलेंगे और यहाँ पर आपको कितना repayment करना है, सारी जानकारी देंगे। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात हम आपको ये भी बताएंगे कि pokketme loan application जो है रियल है या फिर फेक है, ये आपके साथ फ्रॉड करेगी या फिर नहीं, सारी जानकारियाँ देंगे। तो सबसे पहले हम ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं। जब तक ये ऐप इंस्टॉल हो रहा है तब तक आप एक छोटा सा काम करें, नीचे जो अभी आपको सब्सक्राइब का बटन देखने को मिल रहा है, सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड साथ ही में बेल आइकन को भी आपको प्रेस कर देना है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो चलिए हम आ जाते हैं वापस से टॉपिक की ओर। तो यहाँ पर pokketme loan application install हो चुका है, तो हम इसे ओपन कर लेंगे। यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर यह एप्लीकेशन बोलती है कि हम आपको मैक्सिमम पचास हज़ार रुपये तक लोन दे सकते हैं, जिसमें कि आपको दस मिनट लगेंगे डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद। अब यहाँ पर आपको लोन लेने के लिए करना क्या होगा, किन किन चीज़ों का ध्यान देना है और कौन कौन से स्टेप को कंप्लीट करना है, तो देखिए सारी जानकारी देंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, कहीं पर भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पर लोन के लिए आपको अप्लाई करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना होता है। अकाउंट क्रिएट करने के लिए मी वाले ऑप्शन में आएंगे, प्लीज़ लॉगिन का जो बटन देखने को मिल रहा है इस पर क्लिक करते ही आपको फ़ोन नंबर डालकर यहाँ पर आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद अब यहाँ पर जैसे ही आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे, सबसे पहले आपको परमिशन देना पड़ेगा। परमिशन लेने से पहले ये आपको बताएगी कि हम जिन जिन चीज़ों का आपसे परमिशन ले रहे हैं उसका क्या करेंगे, कैसे यूज करेंगे, सारी चीज़ें लिखी रहती है। तो आप उन सबको पढ़कर तभी आप यहाँ पर अलाउ करिएगा, सारी परमिशन को दीजिएगा। लेकिन वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। तो यहाँ पर जैसे ही अगर आप यहाँ पर सारे परमिशन को अलाउ कर देते हैं, उसके बाद आपको यहाँ पर पहला स्टेप केवाईसी डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं, जिसमें कि आपके पैन कार्ड, आधार कार्ड और आपके नाम, ये सारी चीज़ें लिए जाएगी। दूसरे में आपसे पर्सनल डिटेल्स, आपका इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर लिया जाएगा। थर्ड स्टेप में आपके बैंक डिटेल्स लिए जाएंगे और आपकी सेल्फी ली जाएगी। जिस बैंक डिटेल्स, जिस बैंक में आप अपना पैसा लेना चाहते हैं वो बैंक डिटेल्स डालेंगे यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आपके दस मिनट के अंदर में ही आपको आपके अकाउंट में पैसे पहुंच जाते हैं, लोन अमाउंट। लेकिन भाई लोग अब हम आपको बताते हैं इस एप्लीकेशन से जो आपको लोन अमाउंट मिलता है क्या वो आपके लिए सही रहेगा या फिर नहीं। तो देखिए भाई लोग, यहाँ पर जो आपको लोन अमाउंट मिलने वाली है वो सबसे पहले पचास हज़ार रुपये तो मिलेगी नहीं। यहाँ पर repayment करने के लिए आपको सात दिन में ही आपको repayment करना पड़ता है। ऐसी कंपनियाँ ये सब बोलती है कि repayment आप एक सौ बीस डेज पे या फिर एक महीने के बाद आप कर सकते हैं, लेकिन आपके छः दिन के बाद ही सातवें दिन आपके व्हाट्सअप पर या फिर आपके फ़ोन करके आपके कॉल पर जो है कि रिमाइंडर आ जाएगा कि आप यहाँ पर repayment करिए। अब repayment करने में लेट करेंगे या फिर थोड़ी सी भी दिक्कत करेंगे तो अब यहाँ पर ये जो है कि आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट के जो फोटोज है वो सब सेंड करेगी। उससे भी नहीं मानेंगे तो आपके जो गैलरी का एक्सेस ली है उसमें के आपके जितने भी सारे फोटोज हैं या फिर प्राइवेट फोटोज या फिर प्राइवेट वीडियोज अगर निकल के आ गई तो इन वाले एप्लीकेशन को तो बल्ले बल्ले है, आपका वाट लगा देगी। तो अब यहाँ पर ये क्या करती है कि हम अगर आप यहाँ पर repayment नहीं करेंगे तो हम इसे वायरल करेंगे, ऐसी ऐसी धमकी मिलती है।
तो शायद उनमें से भी ये एक एप्लीकेशन हो सकती है, क्योंकि बहुत सारी एप्लीकेशन आ चुकी है प्ले स्टोर पर फेक फेक एप्लीकेशन जो कि आपके डाटा का मिसयूज कर रही है। और इस एप्लीकेशन का भी प्रॉपर नॉलेज हम प्रॉपर यहाँ पर रिव्यू करेंगे फिलहाल इसी वीडियो में। तो सबसे पहले यहाँ पर आप अगर आप इस ऐप को इंस्टॉल किए हैं अपने फ़ोन में और लोन लेने की सोच रहे हैं तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि आप इस एप्लीकेशन से लोन ना लें, क्योंकि आपके साथ भी फ्यूचर इन जाके ब्लैकमेल हो सकते हैं, आप भी ब्लैकमेल का शिकार हो सकते हैं। सो इसलिए आपका डाटा बहुत ही ज़्यादा आपके लिए मायने रखता है। अगर आपका डाटा मिसयूज कोई करता है तो आपके शायद आपको लगता है कि उससे कोई आपको दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है। सो इसलिए आप अपने डाटा का, आपका फ़ोटो भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है कि किसी दूसरे के पास ना जाए। अब चलिए अब हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर इस एप्लीकेशन का प्रॉपर रिव्यू क्या है और लोग इसके बारे में कह क्या रहे हैं। तो हम इसको चेक करने के लिए आ चुके हैं प्ले स्टोर पर और यहाँ पर हम आएंगे नीचे। आप देख सकते हैं कि हमने इसके सी ऑल रिव्यू पर क्लिक किया और यहाँ पर जितने भी सारे लोग इस एप्लीकेशन को यूज कर लिए हैं वो सारे यहाँ पर इसका रिव्यू दे के रखे हैं कि ये एप्लीकेशन कैसी है और यहाँ पर ये जो है कि आपको लोन देती है या फिर नहीं देती है। तो सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी गई है। और एक भाई लोग तो यहाँ पर बोले हैं कि ये फेक एप्लीकेशन है और ये आपके सारे डॉक्यूमेंट्स, आपके सारे डाटा को कलेक्ट कर कर जो है कि चाइना को सेल करती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये सारी चीज़ें ये रमन झा ने लिखा है, यहाँ पर रिव्यू दे रखा है। ऐसे ही और भी बहुत सारे लोग यहाँ पर लिखे हैं कि वेस्ट ऐप है, फेक एप्लीकेशन है, ये सारी चीज़ें लिखी हैं। तो कहीं ना कहीं ये एप्लीकेशन फेक है, तभी यहाँ पर यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने वन स्टार की रेटिंग दी है और बोला भी है कि ये एप्लीकेशन फेक है। अगर ये एप्लीकेशन अच्छी होती तो यहाँ पर यहाँ पर इसका रेटिंग एंड रिव्यू जो है वो अच्छा खासा मिलता। सो इसलिए हम भी आपसे कहेंगे कि अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज करना चाहते हैं, लोन लेना चाहते हैं, तो प्लीज़ आप इस एप्लीकेशन से दूर रहें, क्योंकि आपके साथ भी फ्रॉड हो सकता है। सो इसलिए I hope कि आपको हमारी इस वीडियो से काफ़ी बेहतर नॉलेज मिली होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे आने वाली अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।